नमस्कार, Apurva's kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ एक हलवा की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और कुछ ही दिनों में जन्माष्टमी है। इस दिन बहुत सारे लोग व्रत में रहते हैं और बहुत लोग फलाहार भी करते हैं। आज जो ये हलवा हम बनाएंगे ये व्रत के लिए एक आइडियल रेसिपी है। आज हम बनाएंगे Lauki ka halwa. लौकी को बिहार झारखंड में कद्दू भी कहा जाता है। इसकी सब्जियां जितनी अच्छी बनती हैं, इससे चीला भी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। लौकी से बने हुए खीर और हलवा खाने में बहुत स्वादिष्ट बनकर तैयार होते हैं। आज से जन्माष्टमी तक मैं आपके साथ उन सारी रेसिपीज़ को शेयर करने की कोशिश करूंगी जो आप व्रत के टाइम इजीली बना सकती हैं। व्रत के लिए स्पेशल और भी रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में आपको उन सारी रेसिपीज़ के लिंक मिल जाएंगे। लिंक पे क्लिक करके रेसिपीज़ ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमारे आज की इस रेसिपी को कैसे बनाना है। Lauki ka halwa बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक मीडियम साइज़ के लौकी को अच्छे से धोकर साफ कर लिया है। इसके छिलके को हटा लेना है, बीज से काट कर इसका बीज हटा ले और फिर ग्रेट कर ले, यानी कि कद्दूकस कर लेना है। और अब हम इसे उबाल लेंगे। इसके लिए कुकर गैस पर चढ़ा दें। ग्रेटेड लौकी को कुकर में डालकर अब लीड लगा दें और इसे दो विसल आने तक प्रेशर कुक कर ले। एक्स्ट्रा पानी नहीं डालना है, लौकी के पानी से ही ये कुक होगा। दो विसल आने के बाद गैस ऑफ कर दे। जब कुकर ठंडा हो जाए तब इसका लीड हटा दें और एक बड़े से बर्तन के स्ट्रेनर रख दें और उबले हुए इस लौकी को डालकर किसी भी चम्मच की मदद से इसे प्रेस करें, जिससे क्या जो एक्सेस पानी है वो सारा निकल जाएगा। अब एक कढ़ाई गैस पर चढ़ा दें और उसमें चार चम्मच घी डाल दें। घी गर्म हो जाए तब हम इसमें उबले हुए इस लौकी को डालेंगे। थोड़ा सा संभल कर डालें, यहाँ मेरे हाथ से ये स्लिप कर गया था। लौकी डाल देने के बाद इसे हम अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसका पानी सूख ना जाए और इसका रंग बदल ना जाए। आप देख सकती हैं लौकी का रंग बदल चुका है और इसका पानी भी बिल्कुल सूख गया है। तो अभी हम इसमें एक कप दूध डालेंगे। यहाँ मैंने फुल फैट Milk का यूज़ किया है। फ्लेम को लो रखना है। दूध डाल देने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करें और अब हम इसमें टेस्ट के हिसाब से चीनी डाल देंगे। चीनी डाल देने के बाद फिर से इसे मिक्स करें और अब हम इसमें छोटी इलायची यानी कि हरी इलायची का पाउडर डालेंगे। इलायची पाउडर डाल देने के बाद फिर से मिक्स कर लेना है और अब इसमें Khoya डाल दें। Khoya डाल देने के बाद काजू और किशमिश डालकर फिर से इसे मिक्स करें और अभी मीडियम फ्लेम में हम तब तक कुक करेंगे जब तक कि ये हलवा हल्का सा गाढ़ा ना हो जाए। अब देख सकती हैं हलवे में गाढ़ापन आ गया है। तो अभी हम गैस ऑफ कर देंगे और ठंडा होने पर इसे सर्व करेंगे। तैयार है हमारी आज की ये इजी टू मेक Lauki ka halwa. लौकी को कुकर में डालने के बाद पहला विसल जब आ जाए, इसके बाद दूसरा विसल आना शुरू हो तब हम गैस ऑफ कर देंगे। कुकर ठंडा होने के बाद ही इसका लीड खोलें।
तैयार है हमारी आज की ये रेसिपी। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल में नए हैं और वीडियोज़ अच्छी लग रही हैं तो बस वीडियो देखकर चले ना जाएं। ऐसे ही इजी टू मेक और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो ज़रूर कर लें। साथ ही अब आप मुझे व्हाट्सएप चैनल में भी फॉलो कर सकती हैं तो फॉलो ज़रूर करें। आप मेरे वीडियोस कहाँ से देख रहे हैं और आपके नाम क्या हैं ये भी आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। Thank you, thanks for watching.